ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है sanitationbarrier. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का अगला topic, that is sanitationbarrier. अब एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में हमने बहुत सारे टॉपिक कर चुके हैं, जैसे वाटर वाले पार्ट में हमने किया था safe water, problem habitation, source of water, shallow well, deep well के बीच में difference, sanitary well, water pollution, उसके इंडिकेटर्स, डिजीजेस ऑफ वाटर, उसमें water borne disease, water wash disease, water based disease, water related disease, फिर purification of water large scale पे, स्मॉल स्केल पे। लार्ज स्केल की बात की जाए तो स्लो सैंड फिल्टर, उसके अंदर हमने वाइटल लेयर पढ़ा था, फिर रैपिड सैंड फिल्टर पढ़ा था, दोनों का डिफरेंस पढ़ा था, फिर हमने डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर पढ़ा था, उसके तहत हमने क्लोरिनेशन पढ़ा था, ओजोनेशन पढ़ा था, मेम्ब्रेन प्रोसेस पढ़ा था, क्लोरिनेशन के तहत हमने क्लोरीन डिमांड देखा था और कॉन्टैक्ट पीरियड देखा था, सुपर क्लोरिनेशन देखा था, ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट देखा था, फिर हमने house hold purification of water देखा था, steps of disinfection of well देखा था, जिसके तहत हमने डबल पॉट मेथड देखा था, हॉरॉक्स अपरेटस देखा था और इनफैक्ट हॉरॉक्स अपरेटस का न्यूमेरिकल भी सॉल्व किया था। फिर हमने हार्डनेस ऑफ वाटर देखा था, फिर water quality standards, microbiological aspect, physical, radiological aspect देखे थे, वाटर हार्वेस्टिंग पढ़ा हमने और स्विमिंग पूल सैनिटेशन। ये सब तो हमने वाटर वाले पार्ट में देखा। एयर वाले पार्ट में हमने कंफर्ट जोन पढ़ा, मैक आर्डल्स, मैक्सिमम अलाउेबल स्वेट रेट पढ़ा, air temperature, air humidity, cooling power of air पढ़ा, फिर और पोल्यूशन, उसके इंडिकेटर्स, मॉनिटरिंग और प्रिवेंशन कैसे करेंगे ये देखा, ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्लोबल वार्मिंग भी हमने पढ़ा था। ये सब हमने एयर वाले पार्ट में पढ़ा। वेंटिलेशन में हमने देखा कि भैया वेंटिलेशन क्या होता है, कितने तरह का होता है और प्लेनम वेंटिलेशन क्या होता है। नॉइज वाले पार्ट में हमने नॉइज पॉल्यूशन पढ़ा, रेडिएशन में हमने रेडिएशन हजार्ड्स पढ़ा, लाइट में हमने लाइट के यूनिट्स और लाइट क्या होती है ये पढ़ा। उसके बाद हमने हाउसिंग स्टैंडर्ड्स पढ़ा, इंडिया में क्या क्या है, और हाउसिंग के तहत हमने हाउसिंग स्टैंडर्ड्स में रूरल और अर्बन में क्या क्या डिफरेंस होता है ये देखा, और हाउसिंग में ही हमने ओवर क्राउडिंग देखा। फिर हम वेस्ट डिस्पोजल वाले पार्ट में आए, उसमें हमने वेस्ट डिस्पोजल कितने तरह के वेस्ट होते हैं ये सब कुछ देखा, कैसे डिस्पोज ऑफ करेंगे ये देखा। फिर हमने कंपोस्टिंग देखा, फिर हमने सेप्टिक टैंक देखा, ठीक। और उसके बाद आज जो हम पढ़ेंगे that is sanitationbarrier. तो ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस आप चैनल की प्लेलिस्ट खोलोगे तो उसमें एनवायरमेंट एंड हेल्थ वाली प्लेलिस्ट के अंदर आपको ये सारे टॉपिक्स के वीडियोस उनके नोट्स के साथ मिल जाएंगे, ठीक। तो शुरू करते हैं हमारा आज का topic, that is sanitationbarrier. तो भाई sanitationbarrier होता क्या है, sanitationbarrier में करते क्या है? सिंपल सा फंडा है, sanitationbarrier में जो ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है यानी कि जो पॉटी होती है उसको हम बाकी चीजों से सेग्रीगेट करके अलग करने की कोशिश करते हैं और अलग करके रखते हैं, यानी कि हम एक्सक्रीटा को सेपरेट कर देते हैं बाकी चीजों से, जिससे वो पानी को, हाथों को, जमीन को, खाने को दूषित ना कर सके, जिससे हम बीमारी रोक सके। समझ गए? तो sanitationbarrier में क्या करते हैं? sanitationbarrier में हम एक्सक्रीटा को बाकी चीजों से सेग्रीगेट या सेपरेट कर देते हैं, जिससे वो बाकी चीजों को कंटेमिनेट ना करे। और ये सारी चीजें हम क्यों कर रहे हैं, सेग्रीगेशन या सेपरेट हम एक्सक्रीटा को क्यों कर रहे हैं? जिससे कि वो सारी बीमारियाँ जो फीको ओरल रूट से ट्रांसमिट होती हैं उनको स्प्रेड होने से रोका जा सके या उनको आगे बढ़ने से रोका जा सके। ठीक, तो क्या पढ़ा हमने? sanitationbarrier क्या होता है कि एक्सक्रीटा, ह्यूमन एक्सक्रीटा को बाकी चीजों से सेग्रीगेट करके अलग कर देना, जिससे कि फीको ओरल रूट से जो बीमारियाँ ट्रांसमिट होती हैं उनको स्प्रेड होने से या फैलने से रोका जा सके। That is sanitationbarrier. ठीक, अब ये फीको ओरल रूट से फैलने वाली बीमारियों को हम कैसे रोक सकते हैं, या फीको ओरल रूट से फैलने वाली बीमारियों की जो डिजीज साइकिल है उसको कैसे ब्रेक कर सकते हैं, तो उसके लिए अलग-अलग जगहों पे हमको काम करना है। सबसे पहले तो जो आप कर सकते हो that is segregation of faeces की जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है, पॉटी है, उसको ढंग से डिस्पोज ऑफ कर दो, उसको सही तरीके से डिस्पोज ऑफ करो, अलग करके रखो। ये कैसे करोगे? देखो, या तो इसके लिए आप सैनिटरी घरों में सैनिटरी लैट्रिन्स वगैरह बनवा दो, और फिर डिस्पोज ऑफ करने के लिए घरों के नीचे सेप्टिक टैंक या फिर प्रॉपर सीवेज सिस्टम होना चाहिए, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, जिससे कि फीसेस बाकी चीजों के कॉन्टेक्ट में आए ना। और क्या कर सकते हो, और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, एक होता है open field defecation. Open field defecation मतलब खुले में शौच में जाना। अब खुले में शौच में जाते हैं तो भी बहुत सारी बीमारियाँ फैला सकते हैं, जैसे कि अगर आप खेतों में जाते हो, अब खेतों में जाओगे वहाँ पे आप खुले में शौच करके तो आ गए, लेकिन खेतों में सब्जियाँ उगती हैं, ये सब कुछ उगते हैं, तो जो सामान उगता है सब्जियाँ वगैरह, वो अगर जब आप घरों में खरीद के लाते हो, ढंग से धो के अगर नहीं इस्तेमाल की तो बीमारी फैल सकती है। वहीं ओपन फील्ड डेफिकेशन, मान लो आप तालाब के पास चले गए, किसी गाँव में तालाब के पास चले गए, अब तालाब के पास चले गए तो यार वो तालाब का पानी नहाने में भी इस्तेमाल करेंगे, धोने में भी इस्तेमाल करेंगे, घरों के खाने पीने के लिए भी इस्तेमाल करेंगे। अब ये जो पानी घरों में गया, ये अगर अच्छे से फिल्टर करके डिसइंफेक्ट करके इस्तेमाल नहीं हुआ है तो बीमारी फैला सकता है। तो सबसे अच्छी चीज क्या है, ओपन फील्ड डेफिकेशन नहीं होने दो, घरों में सैनिटरी लैट्रिन्स बनवाओ, प्रॉपर डिस्पोज ऑफ उनको सेप्टिक टैंक के थ्रू या प्रॉपर सीवेज सिस्टम के थ्रू करो। तो इस तरह से आप सेग्रीगेशन ऑफ फीसेस कर सकते हो, ठीक, या फीसेस को एक तरह से बाकी चीजों से अलग कर सकते हो, ह्यूमन एक्सक्रीटा को अलग कर सकते हो। और क्या क्या चीज कर सकते हो आप, वाटर सप्लाईज को, अपने घरों की जो वाटर सप्लाई है उसको प्रोटेक्ट करके रखो, यानी कि जो पानी का इस्तेमाल घर में करते हो वो साफ सुथरा होना चाहिए। तो अब ये जो पानी का इस्तेमाल आप करते हो ये कैसे आप बचाव करोगे? पहला तो वही है यार, देखो जो तालाब वगैरह हैं उनको प्रॉपर फेंसिंग कर दो आसपास, पक्के घाट बना दो और लोगों को उसको दूषित करने से रोको। Second thing is for example गांव में ही अगर कुआं है या वेल है तो प्रॉपर वेल, देखो कच्चे कुएं नहीं चलेंगे, ठीक है, पक्का कुआं होना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ना, स्टेप वेल वगैरह तो टोटली बंद कर दिया गया है। आज की डेट में जो प्रेफर किया जाता है that is sanitary well. Sanitary well क्या होता है इसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप जाके चैनल की प्लेलिस्ट में एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाली प्लेलिस्ट के अंदर आप देखोगे तो आपको सैनिटरी वेल का वीडियो मिल जाएगा। सैनिटरी वेल होना चाहिए। सैनिटरी वेल कैसा होता है? अंदर से पूरा पक्का होता है, ऊपर से कवर्ड होता है और उसमें पंप लगा रहता है जिससे हाथ भी उससे टच में ना आए पानी से। तो ये भी कर सकते हो। उसके अलावा ये तो रूरल या गांव वाले ग्रामीण क्षेत्र में हो गया। अर्बन या शहरी क्षेत्र में बात करें तो नगर निगम से आने वाली पाइपलाइंस होती हैं। जो पाइपलाइंस होती हैं, कई बार आपने देखा होगा कि ये जो पाइपलाइंस होती हैं वो आपने खुद ही देखा होगा नालियों के बाजू से होते हुए पाइप आ रहे हैं। अब अगर उन पाइप्स में कोई लीकेज हो जाए तो नाली के पानी वगैरह उसमें मिक्स हो सकता है। कई बार होता है ना बदबू वाला पानी आ रहा है, कैसा पानी आ रहा है, ये तभी होता है। तो ये आपको पाइपलाइंस को भी दूषित होने से बचाना है, तभी आप प्रोटेक्शन कर सकते हो। उसके अलावा जब हम घर में पानी स्टोर करके रखते हैं, याद है जब छोटे बच्चे, मतलब घर बचपन में सभी छोटे बच्चे होते हैं, तो घरों में मटके होते थे, मटकों में मस्त ठंडा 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 पानी भरा हुआ होता था। हम क्या करते थे, हम लेते थे गिलास और गिलास को सीधा डाल के पानी निकाल लेते थे। बहुत सुटाई होती थी हमारी, मम्मी बोलती थी नहीं ये नहीं करना है, डायरेक्ट गिलास मटके में डाल के नहीं निकालना है, बहुत सुटाई होती थी। क्यों? उसके लिए ना याद है ऐसा एक डंका टाइप का होता था, याद है ऐसा एक डंका टाइप का होता था जिससे आपको, जिसको आपको मटके में डाल के पानी निकालना है फिर ग्लास भरना है। ये क्यों करते थे? जिससे कि अगर हमारे हाथ हाथ गंदे हैं तो वो अंदर के पानी को दूषित ना करे। तो ऐसे भी आप मटकों वगैरह में डायरेक्ट हाथ ना जाए उसके लिए डंके का इस्तेमाल करते थे। आजकल तो खैर वो आने लगे हैं जो अपने ये आते हैं क्या, जो मटके आते हैं उसमें बढ़िया नल लगा रहता है, उसी से डायरेक्ट निकल जाता है पानी। या फिर आजकल घरों में वाटर फिल्टर्स लगे रहते हैं, उनमें भी डायरेक्ट नल लगा होता है, तो डायरेक्ट टच में नहीं आते हैं पानी के। तो इस तरह से भी आप वाटर सप्लाईज का प्रोटेक्शन कर सकते हो, दूषित होने से बचा सकते हो।
उसके बाद तीसरा आता है पर्सनल हाइजीन मेंटेन करके रखना है। पर्सनल हाइजीन मेंटेन करके रखना है, इसे क्या मतलब है कि भैया जब भी आप वॉशरूम जाओ उसके बाद अच्छे से हाथ धो लो, हैंड वॉश अच्छे से हाथ धो लो वॉशरूम जाने के बाद। प्लस दूसरी चीज, खाना खाने से पहले भी आपको प्रॉपर तरीके से हैंड वॉश करना है, ठीक है। कहीं बाहर से आओ तब हैंड वॉश करो, वॉशरूम इस्तेमाल करो तब हैंड वॉश करो, खाना खाने के पहले हैंड वॉश करो। इस तरह से आप हाइजीन मेंटेन करके रखोगे तो बीमारियों से बचे रहोगे। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट आता है, that is control of flies. मक्खियों से बचाव करना है आपको। क्यों? क्योंकि भैया मक्खियों की प्रवृत्ति ही ऐसी होती है कि भाई हम तो जाएँगे, हम तो जाके पॉटी में बैठेंगे, फिर हम बढ़िया उड़ते उड़ते जाएँगे, फिर हम खाने में बैठेंगे, और क्या हुआ, आपका खाना दूषित हो गया। अब ये खाना आप खाओगे तो बीमारी तो होगी, है ना। इनफैक्ट आपने देखा भी होगा, जब भी आपका पेट खराब होता है, आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर सबसे पहला सवाल क्या कहता है कि क्या कहीं बाहर खाना खाया था? क्यों? क्योंकि कई जगहों पे ऐसा होता है कि जो खाने के ठेले वगैरह होते हैं, खुला खाना होता है, उसमें आके मक्खी बैठती हैं, मक्खी अपना काम कर जाती हैं, उसके बाद आप खाना, वो दूषित खाना खा लेते हो तो खाना भी अपना काम कर जाता है, बीमार पड़ जाते हो। तो उसके लिए क्या करना है, जो कई ठेले वाले होते हैं जो साफ सफाई से रखते हैं, बढ़िया खाने को ढक के रखते हैं, रेस्टोरेंट में भी कई जगह खाना अच्छे से ढक के रखा जाता है। तो आपको क्या करना है, फ्लाइज के बचाव के लिए पहली चीज तो अपने घरों में स्क्रीनिंग करनी है, यानी कि दरवाजों में और खिड़कियों में जाली लगे होनी चाहिए। सेकंड थिंग इज कि जो घर में खाना वगैरह रखा रहता है उसको खुला नहीं छोड़ना है, उसको हमेशा ढक के रखना है। बाहर भी अगर कहीं खाना खाने जाते हैं तो वहां पे खाएं जहाँ पे प्रॉपरली ढका हुआ रहता है, सैनिटेशन मेंटेन करके रखते हैं ऐसी जगहों पे। तो कंट्रोल ऑफ फ्लाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करती हैं फीको ओरल रूट से फैलने वाली बीमारियों के लिए। उसके अलावा सबसे आखिरी चीज़ है प्रोटेक्शन ऑफ फूड, अपने खाने का भी बचाव करना है आपको। तो पहली चीज़ तो हमने यही बोली थी कि जो खेतों से खाना आ रहा है, सब्जी मंडी में गया, सब्जी मंडी से आपके घर में आया, तो वो जो सब्जी वगैरह है उनको आपको प्रॉपरली वॉश करना है, उसके बाद फिर बनाना है, प्रॉपर वॉशिंग करनी है सब्जियों की, ठीक है। सेकेंड थिंग इज जो खाना बना हुआ है उसको अच्छे से ढक के रखना है, समझ गए। तो इस तरह से आप खाने का भी बचाव कर सकते हो, प्रोटेक्शन ऑफ फूड कर सकते हो, ठीक। तो ये कुछ स्टेप्स हैं जिनके थ्रू आप फीको ओरल रूट से फैलने वाली बीमारियों की जो साइकिल है उसको ब्रेक कर सकते हो और बीमारी को फैलने से बचा सकते हो। इन सारी स्टेप्स में सबसे इंपॉर्टेंट जो होती है ना, वो सबसे पहली वाली है, that is फीसिस को सेग्रीगेट करना और उसको प्रॉपर डिस्पोज ऑफ करना, यानी कि जो ह्यूमन एक्सक्रीटा है, पॉटी है, उसको बाकी चीजों से एकदम अलग करके रखना और प्रॉपर डिस्पोज ऑफ करना। ठीक, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ठीक, ये हम क्यों करते हैं? क्योंकि देखो फीसिस में जितने भी कीटाणु वगैरह हैं वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली नए होस्ट तक नहीं पहुँच सके, तो इस ट्रांसमिशन को रोकना है हमको, इसलिए फीसिस को अच्छे से सेग्रीगेट करना है और डिस्पोज ऑफ करना है। अब ये कैसे करेंगे? तो इसके लिए ना हम लगाते हैं, अगर आप देखो तो हम बैरियर्स लगाते हैं। ये देखो यहाँ पे हमने एक बैरियर लगाया है, प्राइमरी बैरियर, ये सेकेंडरी बैरियर है, इसको हम समझेंगे सिक्स एफ में। पर बैरियर कैसे लगा सकते हो? तो अगर आपको फीसिस को बाकी चीजों से सेग्रीगेट करना है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है that is sanitary latrine. Open field defecation बंद कराओ और सैनिटरी लैट्रिन घर में बनवाओ। आप कैसे भी बनवा सकते हो, इंडियन स्टाइल बनवा सकते हो, वेस्टर्न स्टाइल के बनवा सकते हो, लेकिन सैनिटरी लैट्रिन बहुत इंपॉर्टेंट है। डिस्पोजल पिट होना चाहिए, प्रॉपर सीवेज सिस्टम होना चाहिए। सीवेज का मतलब क्या होता है? सीवेज का मतलब होता है लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा होता है, समझ गए? एक होता है सुलेज। सुलेज क्या होता है? वो लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा नहीं होता है, यानी कि जो वॉश बेसिन से, किचन से निकलता है वो सुलेज होता है, और सीवेज वो होता है जिस वो लिक्विड वेस्ट जिसमें एक्सक्रीटा होता है, यानी जो कमोड वगैरह से निकलता है। इस पे डिफरेंस पूछा जाता है, याद रखना। ठीक, तो सीवेज सिस्टम हो गया। उसके अलावा प्रॉपर सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट होना चाहिए आपके शहर में, जिससे कि प्रॉपर फीसेस जो है वो डिस्पोज ऑफ हो सके। ठीक, तो ये आपको याद रखना है कि ये बैरियर कैसे बना सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें सैनिटरी लैट्रिन है। अब ना सैनिटरी लैट्रिन में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज पता क्या होती है? वो होती है waterseal या watertrap. अब आप बोलोगे जी क्या होता है भाई साहब? तो भैया watertrap हमने बचपन से देखते आए हैं, लेकिन पता नहीं क्या होता है। जब भी आप पॉटी जाते हो सुबह सुबह, रात में, दोपहर में, जब भी जाते हो तो आ, सबसे पहले जब आप कमोड में देखते हो तो आपको दिखता है उसमें पानी भरा हुआ होता है। मतलब चाहे इंडियन स्टाइल हो चाहे वेस्टर्न स्टाइल हो, आपको पानी भरा हुआ दिखता है। कभी सोचा है ये क्यों होता है? बोला हमको क्या पता, हम तो काम निपटा लेते हैं। तो भैया पानी भरे हुए होने की एक इंपॉर्टेंट वजह है। वो वजह क्या है? वो जो पानी भरा हुआ है ना, वो ही एक्चुअली में उसी को कहते हैं watertrap या waterseal. Watertrap क्यों कहते हैं? क्योंकि देखो यहाँ पे ऐसे ये यू शेप का होता है, समझ रहे हो? ये जो यू शेप का है ना, तो आप क्या किए, आपने पानी फ्लश किया, पानी ऐसा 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 खूब सारा फोर्स निकाला, पानी हुआ यहाँ से होते हुए चला गया, लेकिन बाकी पानी यहाँ फंस जाएगा, फंस जाएगा यानी कि ट्रैप हो गया, यानी कि इसको कहते हैं watertrap.
इसीलिए कहते हैं इसको watertrap, समझे? आप जब भी फ्लश करोगे ना, ये पानी फोर्स के साथ इसको नीचे पुश करेगा, होता हुआ यहाँ चला जाएगा, लेकिन आखिरी का पानी जो है ना वो यहाँ फंस जाएगा। तो यही होता है आपका watertrap. बेसिकली मिनिमम कितना होना चाहिए, तो करीब ये जो पाइप होता है करीब सेवन, मिनिमम 7.5 सेंटीमीटर का तो होना चाहिए, और जो, जो डेप्थ होती है इसकी, ये जो डेप्थ होती है इसकी करीब 2 सेंटीमीटर तो मिनिमम होनी चाहिए। तो ये भी याद रखना। पर इसका मेन मुद्दा, मुख्य उद्देश्य क्या होता है, मेन पर्पस क्या होता है waterseal का? पहला तो स्मेल। देखो पॉटी यहाँ से होते हुए नीचे चली गई सेप्टिक टैंक में। अब सेप्टिक टैंक से जो बदबू निकलेगी वो यहाँ से होते हुए ऊपर आएगी, ऊपर आएगी, ऊपर आएगी, बस यहाँ पे आके वो फंस गई, इसके आगे नहीं आ सकती वो, क्योंकि यहाँ तो पानी है, पानी के इससे बुल-, बुलबुले थोड़ी आएँगे ऊपर। तो यहाँ पे आके पानी, ये जो गैस है ये फंस गई, बदबू आपको नहीं आएगी। तो एक तो मेन काम इसने कर लिया कि बदबू को रोक दिया। दूसरा जो हम इतनी देर से पढ़ रहे हैं, फीको-ओरल रूट में सबसे इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करता है? फ्लाइज। फ्लाइज को हमको फीसिस के कांटेक्ट में आने से बचाना है। अब फ्लाई फीसिस कहाँ पे है? फीसिस तो यहाँ अंदर सेप्टिक टैंक में चली गई ना। अब अगर यहाँ पे आपकी जो मक्खी है, ठीक है, ये आपकी मक्खी है, इसको अगर फीसिस तक पहुँचना है तो ये पानी है, पानी के बाद यहाँ पे फीसिस पे, बीच में तो पानी है, पानी तक क्या मक्खी पहुँच सकती? अब भाई देखो, ये जो हमारी फ्लाई है ना, ये हमारी एंटमैन या वास्प तो है नहीं कि बढ़िया पूरा मास्क वास्क पहन के स्कूबा डाइव करते हुए पानी के अंदर घुसेगी, उसके बाद अंडर वाटर स्विमिंग करेगी, फिर यहाँ बाहर निकलेगी, उसके बाद फीसिस पे जाएगी। ना भैया, ऐसा ना होने वाला है। ये हमारी जो मक्खी है ना, ये आएगी, पानी तक आएगी, बोलेगी ओह पानी है, रहने दो, हमसे ना हो पाएगा, चली जाएगी। तो फ्लाई जो है ये फीसिस के कांटेक्ट में आ ही नहीं पाई और इस तरह से watertrap या waterseal ने अपना काम कर दिया। समझ गए? तो ये होता है watertrap या waterseal का मुख्य उद्देश्य कि भैया फ्लाई को फीसिस के कांटेक्ट में आने से रोकना और बदबू को रोकना। इसीलिए एक एमसीक्यू कई बार पूछा जाता है कि जितनी भी सैनिटरी लैट्रिन्स होती हैं, चाहे इंडियन स्टाइल की हो चाहे वेस्टर्न स्टाइल की हो, उसकी सबसे पहली प्री रिक्वेस्ट या सबसे पहली जरूरत क्या होती है? दैट इज watertrap या waterseal, जिसकी वजह से हम बदबू को Seal कर सकते हैं। इसलिए waterseal कहते हैं कि बदबू को Seal कर दिया, बाहर नहीं आई, या watertrap की पानी को ट्रैप कर दिया जिससे मक्खी फीसिस के कांटेक्ट में नहीं आई। समझ गए? तो ये होता है आपका watertrap या waterseal, वाइवा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो ये हो गया आपका sanitationbarrier. अब sanitationbarrier में ना वाइवा में कई बार आपसे पूछ लिया जाता है सिक्स एफ क्या होते हैं sanitationbarrier के, तो वो छह एफ क्या है? देखो एक साइड तो हो गया फीसिस, ये देखो एक साइड हमने रख दिया फीसिस को, ठीक है। दूसरी साइड हमने रख दिया फूड को, ये देखो दूसरी साइड हमने रख दिया है फूड को, तो ये तो दो एफ हो गए, फीसिस और फूड। बीच में आपको चार एफ आएँगे, एक हो जाएगा फ्लूइड का यानी कि वाटर का, एक हो जाएगा फिंगर्स का यानी कि वही जो हमने हाइजीन मेंटेन करके रखना है, एक हो जाएगा फ्लाइज यानी कि मक्खियाँ, एक हो जाएगा फोमाइट्स या फील्ड। फोमाइट का मतलब होता है गंदे कपड़े, गंदे यूटेंसिल्स, ये सब कुछ, या तो फोमाइट बोल सकते हो यहाँ पे, या तो फील्ड भी बोल सकते हो, या सॉइल, ठीक। तो ये सिक्स एफ होते हैं जो मेजर रोल प्ले करते हैं sanitationbarrier करने में। अब देखो sanitationbarrier हम दो तरह से लगा सकते हैं, एक लगा सकते हैं हम प्राइमरी बैरियर यानी कि फीसिस को ही सेग्रीगेट कर दिया, किसी के कांटेक्ट में ही नहीं आने दिया, पानी के कांटेक्ट में, हाथ के कांटेक्ट में, मक्खी के कांटेक्ट में, जमीन या फोमाइट के कांटेक्ट में ही नहीं आने दिया, तो आपने प्राइमरी बैरियर फीसिस के बाद ही लगा दिया। अब मान लो, मान लो कि किसी तरह से कांटेक्ट में आ गई पानी, हाथ, मक्खी या फील्ड फोमाइट के, तो उसके बाद भी आप खाने के कांटेक्ट में आने से बचा सकते हो। ये देख रही है दूसरी लाइन, ये होता है आपका सेकेंडरी बैरियर कि आपने खाने या इंसान से पहले ही एक बैरियर लगा दिया, दैट इज सेकेंडरी बैरियर। और ये बैरियर कैसे कैसे है हमने पढ़ चुके हैं पहले ही कि फीसिस को आपको सेग्रीगेट करना है तो क्या करोगे आप, ओपन फील्ड डेफिकेशन नहीं होने दो, सैनिटरी लैट्रिन्स बनवा दो, उससे बचाव कर सकते हो। आप पानी के फ्लूइड्स या पानी को बचाना है तो आप क्या करोगे भैया, जो पाइपलाइन से उनको बचाओ, सैनिटरी वेल बनवाओ, आ, पानी को उबाल के पियो या अच्छे से फिल्टर करके पियो। फिंगर्स में हमने क्या पढ़ा था, फिंगर्स का रोल कैसे होता है, पर्सनल हाइजीन मेंटेन करके रखो, वॉशरूम के बाद हाथ धो, खाना खाने के पहले हाथ धो। फ्लाइज, फ्लाइज से बचाव करने के लिए क्या है कि भैया फीसिस को पहली चीज तो प्रॉपर डिस्पोज ऑफ करो, घर में स्क्रीन करके रखो कि मक्खियां ना घुसे, स्क्रीन मतलब दरवाजे खिड़कियों में जाली लगा के रखो। उसके अलावा खाने को भी हमेशा ढक के रखो तो फ्लाइज से भी बचाव हो जाएगा। फील्ड के लिए, फील्ड के लिए ओपन फील्ड डेफिकेशन को बंद कर दो, सब्जियां जो बाहर से आती हैं उनको धो के इस्तेमाल करो। उसके अलावा एफ फॉर फोमाइट या यूटेंसिल्स भी होते हैं तो बर्तनों को अच्छे से धो के खाओ, बाहर से आने वाले कपड़ों को धुलने डालो, धोने के बाद ही उनका इस्तेमाल करो। तो इस तरह से फोमाइट या फील्ड का भी बचाव कर सकते हो। छठवें नंबर पे आता है फूड, तो खाने को हमेशा ढक के रखो, खाने को हमेशा अच्छे से पका के खाओ और दूषित खाना नहीं खाओ। इस तरह से भी आप बचाव कर सकते हो। समझ गए? तो ये आप six F in sanitationbarrier अगर आपसे कोई पूछता है तो आप बता दोगे faeces, fluids, finger, flies, fomite and food. Fomite की जगह फील्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसके अलावा बैरियर की बात कर रहे हो तो प्राइमरी बैरियर फीसिस के जस्ट बाद, सेकेंडरी बैरियर फूड के जस्ट, फूड या इंसान के जस्ट पहले।
ठीक, तो ये होता है आपका sanitationbarrier. अब अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई साहब स्टार क्वेश्चन है sanitationbarrier, आपको थ्योरी एग्जाम में आएगा ही आएगा, या तो शॉर्ट नोट आएगा या तो वेरी शॉर्ट नोट आएगा। आपको क्वेश्चन ये आना ही है, या तो सेशनल में आएगा, या तो पीयू में आएगा, या तो यूनिवर्सिटी में आएगा, या तो एमसीक्यू में आएगा, या तो वाइवा में आना ही आना है। ये क्वेश्चन छोड़ना ही नहीं है sanitationbarrier तो, ठीक है। आ, उसके बाद अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे सीधा पूछ लिया जाता है कि भाई साहब पहली चीज तो आप ये बताओ कि watertrap या waterseal सबने देखी है सैनिटरी लैट्रिन में, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है। ये एक वाइवा का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है sanitationbarrier में। दूसरा sanitationbarrier का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये छह एफ जो हैं इनको समझाओ। तो समझाना हमको कैसे है, वही जो हमने यहाँ पे समझाया था कि भैया ये इस तरह से आप पूरे के पूरे फीको ओरल रूट की डिजीज के ट्रांसमिशन को रोक सकते हो। ये भी वाइवा में पूछा जाता है। एक वाइवा का और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, sanitationbarrier से किस तरह के ट्रांसमिशन को आप रोकते हो, तो फीको ओरल रूट के ट्रांसमिशन को आप रोकते हो, ये भी वाइवा में पूछा जाता है। ये तो हो गया वाइवा का सवाल। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट मिलेंगे हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो सीधा सीधा मिला था कि भैया sanitationbarrier क्या होता है, तो एक्सक्रीटा को प्रॉपरली सेग्रीगेट कर देना और एक बैरियर लगा के उसको कहते हैं sanitationbarrier. ठीक, तो एक एमसीक्यू तो मुझे ये मिला था। एक एमसीक्यू मुझे watertrap पे भी मिला था कि भैया sanitationbarrier का एक एग्जांपल बताओ, तो that is watertrap. Watertrap पे एक और मेरे को एमसीक्यू मिला था कि कितनी डेप्थ होनी चाहिए इसकी, तो करीब टू सेंटीमीटर तो होनी चाहिए। और एक और एमसीक्यू मिला था कि सैनिटरी लैट्रिन्स की सबसे इंपॉर्टेंट प्रीरिक्विजिट क्या होती है, तो वो होता है watertrap. तो इस पे भी मुझको एमसीक्यू मिल चुका है। और ये सिक्स एफ तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कंठस्थ कर लेना, याद कर लेना, रट लेना, पूछा ही जाएगा। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो आपको sanitationbarrier या six F in sanitationbarrier में पता ही होनी चाहिए। Thank you.